खुसी का रहस्य एक गाउं में एक साधू रहते थे, बहुत ज्यानी और सांती प्रिय। दूर दूर से लोग अपनी समस्याएं लेकर उनके पास आते थे। वे सभी की समस्याओं को बहुत धीरच के साथ सुनते थे और बड़े प्रेम से उनका मार्ग दर्सन करते थे। उनके पास आने वाले लोग वापस जाते समय खुद को बहुत हलका महसूस करते थे। एक बार एक व्यक्ति उनके पास आया और बोला महराज मैं आपसे खुश रहने का रहस्य जानना चाहता हूँ। मुझे यह रहस्य बताईए ताकि मैं हर समय खुश रह सकूँ। साधू उसे अपने साथ जंगल मे ले गए। रास्ते में उन्होंने उसे एक बड़ा पत्थर पकड़ाते हुए कहा, इसे पकड़े हुए चलना, वह आदमी पत्थर उठा कर साधू के पीछे चलता रहा, थोड़ी देर में उसके हाथ में पत्थर के बजन से दर्द होने लगा, पहले तो वह चुप रहा, लेकिन कुछ देर बाद ही बोल उठा, महराज पत्थर से पीड़ा हो रही है, तब साधू ने कहा, ठीक है, पत्थर नीचे रख दो, यही है खुश रहने का रहस्य, वह आदमी हैरान होते हुए बोला, मैं समझा नहीं, साधू ने कहा, जिस तरह पत्थर को कुछ मिनट उठाने पर होता है, उसी तरह तुम दुखों और चिंताओं के बोज को जितने जादा समय तक दिल पर उठाए रखोगे, तुम्हें उतना अधिक दुख होगा, इसलिए दुख के इस पत्थर को नीचे रखना सीख लो, धन्यवाद